में आपको बताने वाला है और उसमें आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा वीडियो को लास्ट तक देखेगा क्योंकि यह इंफॉर्मेशन साथ आपके लिए काफे इंपॉर्टेंट हो सकती है तो बिना टाइम वेश्ट किये सुरू करते हैं इस वीडियो को लेकिन सबसे प आपको सबसे पहले मिलती रहे बात करें कि अपडेट में आपको क्या-क्या मिलने वाला है तो सबसे पहला तो यह कि आप सिंगल स्वाइब करके नोटिफिकेशन को रिमूव कर पाएंगे इस अपडेट के बाद से अगर आपने कभी डिवलोपर अप्सन अपने फोन में इ होता है उसमें एक येलो कलर का लाइन ब्लिंक करता रहता है और यह चीज काफी रिटेटिंग थी हम सभी के लिए बट आने वाले अपडेट में इससे फिक्स कर दिया जाएगा साथी मुझे लगता है कि आक्सेस्बिलीटी को आउन करने के बाद जो येलो कलर का लाइट ब बट आने वाले अपडेट में उस आइकन को भी एड कर दिया जाएगा या जब आप हेटफोन को प्लग करेंगे तो आपको उपर में एक हेटजेट का आइकन देखने को मिल जाएगा इस अपडेट के बाद अब सवाल आता है कि ये अपडेट हमें मिलेगा कब तो मैं आप आपको बता दू कि ये जो अपडेट है वह आपके फून में 29 बढ़िया उसके बाद से आना सुरू हो जाएगा और मुझे लगता है कि ये अपडेट काफी कमाल का होने वाला है क्योंकि इसमें जो जो फीचर्स दिये हुए है जो जो अपडेट में आने वाला है वह काफी कमाल का है एंड यह चीज हमारे लिए काफी इंपोर्टेंट थी अब हम बात करें कैमरा टुए प्याइए की तो इस चीज का भी हम लोगों ने काफी ज्यादा डिमार्ड किया था कि रियलमी 2 प्रो में कैमरा टू एप्डेट में आपको ये मिल जाए और उसके बाद आप बहुत ही आसानी से अपने रियलमी 2 प्रो में गूगल कैमरा को यूज कर पाएंगे इस वीडियो में आपको बता है और आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं यह वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेर कर साथ तब तक के लिए गूड़ बाई